नमस्ते दोस्तों तो आपने मेरे अगले वीडियो में देखा होगा कि मैंने सीताफल बासुंदी कैसी बनाई है। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि मैंने इस बासुंदी के साथ और क्या-क्या बनाया था। तो आज हम बनाएंगे त्योहार वाली थाली। तो ये थाली ना सिर्फ त्योहार वाली है, परंतु लोगों का दिल जीतने वाली थाली है। तो आज मैंने बहुत कुछ बनाया है, आपको बताने से अच्छा तो चलो मैं आपको दिखाई देती हूँ। तो सबसे पहले हम पूरी का आटा बनाएंगे। तो आज मैंने मसाले वाली पूरी बनाया है। तो इधर मैंने तीन कप जितना गेहूं का आटा लिया है, तीन से चार चम्मच मैंने सूजी डाला है, दो चम्मच मैंने बेसन का आटा डाला है। तो इसके अंदर हम मसाले करेंगे। तो एक चम्मच मैंने जीरा वाला पाउडर डाला है, एक छोटी चम्मच हम धनिया जीरा पाउडर डालेंगे। उसके बाद आप मसाले अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। आधी चम्मच हम हल्दी डालेंगे, स्वाद अनुसार थोड़ा सा नमक डालेंगे, आधी चम्मच मैंने हींग डाला है और एक चम्मच मैंने कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाला है। एंड में हम डालेंगे कस्तूरी मेथी। इधर मैंने दो से तीन चम्मच कस्तूरी मेथी लिया है। कस्तूरी मेथी पूरी को एक ख़ास अलग स्वाद देगी। उसके बाद हमें ऑयल डालना है, तेल स्वाद अनुसार नमक डालना है और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हमें टाइट आटा गूंदना है। तो इधर मैंने पहले नमक डालना भूल गई थी, इसलिए मैंने बाद में थोड़ा सा नमक डाला है। तो पानी कितना डालना है, तो तीन कप गेहूं का आटा के लिए मैंने सबसे पहले एक गिलास जितना पानी लिया है। तो मैं पानी ना एक साथ कभी नहीं डालती हूँ, जब भी मैं आटा गूंथती हूँ तो मैं थोड़ा थोड़ा करके पानी डालती हूँ। एक साथ पानी डालने से हमें पता नहीं चलेगा कि पानी कितना डालना है और आटा ख़राब हो जाएगा। तो मजबूत पूरी के लिए हमें मजबूत आटा गूंदने की ज़रूरत है। तो आटा थोड़ा ज़्यादा है तो गूंदने में थोड़ा टाइम लग जाएगा, परंतु हमें धीरे धीरे करके उसको गूंदना है। तो आटा ऑलमोस्ट रेडी है, करीबन एक गिलास जितना पानी लगा है। थोड़ा सा मैंने ऊपर थोड़ा सा मैंने पानी डाला था ताकि आटा अच्छे से बाइंडिंग आ जाए। ऊपर से मैंने ऑयल डाला है ताकि आटा हाथों में चिपके ना। थोड़ा सा आटा को मसल लो, उसके बाद आटे को रेस्ट दे दो। थोड़ी देर के लिए आटा आराम करेगा। तब तक सब्जी बनाने के लिए हम सब्जियां काट लेते हैं। तो आज हम बना ले हैं मटर पनीर की सब्जी। तो मटर पनीर किसको नहीं पसंद है। तो सबसे पहले मैंने प्याज काटा है। इधर मैंने तीन प्याज, तीन टमाटर और मेरे पास ना डेढ़ शिमला मिर्च बची हुई थी फ्रिज के अंदर, तो मैंने वही डाल दिया था। इसे नॉर्मली मैं शिमला मिर्च का इस्तेमाल नहीं करती हूँ, पर कभी-कभी ना शिमला मिर्च जब भी मार्केट से आते हैं तो कोई इसको खाता नहीं है, तो कोई इसकी सब्जी भी ज़्यादातर खाना पसंद नहीं करते हैं। इसलिए मैं कभी-कभी इस तरह से कभी पिज़्ज़ा में डालती हूँ, या फिर कभी-कभी उसकी ग्रेवी बनाती हूँ। जब भी कोई भी सब्ज़ी बनाती हूँ ग्रेवी वाली, पनीर वाली, तो मैं शिमला मिर्च डाल लेती हूँ। वो उबलता है ना तो उसका टेस्ट चला जाता है और किसी को पता भी नहीं चलता है कि हमने शिमला मिर्च डाला है या नहीं डाला है। उसके बाद मैंने दो हरी मिर्च डाला है, थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा, उसके बाद मैंने लहसुन डाला है और ग्रेवी को रिच और अच्छा सा फ्लेवर देने के लिए मैंने काजू का इस्तेमाल किया है। तो मैंने सब्ज़ी तो काट लिया है। सब्ज़ी काटते काटते याद आया कि मुझे चावल भी भिगोना था, क्योंकि जब भी मैं चावल बनाती हूँ ना तो उसके पहले, बनाने से पहले मैं भिगो के रखती हूँ। अगर चावल भिगो के बनाओगे ना तो चावल बहुत ही फटाक से बन जाते हैं, सिर्फ दस मिनट लगते हैं चावल को उबलने में। चलो अभी चावल को साइड में रखते हैं, अभी सब्जी पे कंसंट्रेट करते हैं। मटर पनीर की सब्जी ना मेरे बच्चों को बहुत पसंद है, इसलिए मैं घर पे अक्सर बनाती रहती हूँ। तो सबसे पहले सारी काटी हुई सब्जियाँ एक कढ़ाई में मैंने डाल दिया है। सारी कटी हुई सब्जी को हमें पानी के अंदर ही उबालना है। इसके अंदर मैंने आधी चम्मच हल्दी पाउडर डाला है, आधी चम्मच मैंने हींग डाला है, एक तेज पत्ता डाला है। उसके बाद मैंने खड़े मसाले डाले हैं। खड़े मसाले में मैंने काली मिर्च डाला है, साबुत वाले कलौंजी डाला है और एक चक्र फूल डाला है। आप अपने हिसाब से खड़े मसाले डाल सकते हो या फिर आप इसके जगह पे गरम मसाले भी इस्तेमाल कर सकते हो। मैं आज मटर पनीर की सब्ज़ी बना रही हूँ, इसलिए मैंने मटर भी उबालने रख दिया है। अगर मटर को उबाला है तो पनीर भी सेक लेंगे। पनीर को सेकने में मैं बटर का इस्तेमाल करती हूँ। कभी-कभी अगर बटर ना हो घर पे तो मैं घी का इस्तेमाल कर लेती हूँ। मैंने करीबन डेढ़ सौ ग्राम जितना पनीर लिया है। पनीर को हमें धीमी आंच पे सेकना है। तो साइड साइड में सब्जी भी उबल के आ गई है, सब्जी भी अच्छी तरह से उबल रही है और पानी जब तक ख़त्म ना हो जाए ना तब तक हमें सब्जी को अच्छे से पकाना है। और मैं जब भी पनीर को रोस्ट करती हूँ ना तभी हमें पूरा का पूरा रोस्ट नहीं करना है, यानी कि गोल्डन ब्राउन कलर नहीं लाने देना है, बस हल्का हल्का सा रोस्ट करना है। अगर गोल्डन ब्राउन कलर आ जाता है ना तो पनीर कड़क हो जाता है। आप देख सकते हो सब्जी में से पानी चला गया है, बिल्कुल भी ख़त्म हो गया है और सब्जी भी पक गई है, बहुत ही अच्छे से उबल के पक गई है। अभी हमें उसको ठंडा करने के लिए रख देना है। जब तक ठंडा ना होना तब तक आप थोड़ा सा वेट करो। उसके बाद हमें एक मिक्सी जार ले लेना है। मिक्सी जार में सारी उबली हुई सब्जी डाल देना है। तो जब भी मेरे पास बहुत सारा समय रहता है तो मैं इसी तरह से मटर पनीर की सब्ज़ी घर पे बनाती हूँ। तो मटर पनीर वाली ग्रेवी तैयार है। अभी हमें ऊपर से कुछ भी नहीं डालना है, सीधा इसको तेल में डाल दो और उसको पका दो। वैसे सब्ज़ी उबली हुई है तो मोस्टली पकी हुई है, जो ज़्यादा पकाना नहीं पड़ेगा। तो इधर ना मैंने तेल का इस्तेमाल थोड़ा ज़्यादा किया है बिकॉज़ ना सब्ज़ी थोड़ी ज़्यादा है। जब भी ग्रेवी बन के तैयार हो जाएगी ना तो उसकी क्वांटिटी बहुत सारी लगेगी। इसके अंदर हमने काजू का इस्तेमाल किया है। काजू की वजह से ना ग्रेवी में रिचनेस और थिकनेस आएगी।
जीरा राइस बनाने के लिए मैंने आधे घंटे पहले चावल भिगो के रखा था। मैं जब भी चावल बनाती हूँ तभी मैं उसको आधे घंटे या फिर एक घंटे पहले भिगो के रखती हूँ तो चावल ना बहुत जल्दी बन जाते हैं। जीरा राइस बनाने के लिए भी मैंने बटर का इस्तेमाल किया है। इसके अंदर मैंने एक चम्मच जितना जीरा डाला है, थोड़े से कड़ी पत्ता डाला है। जीरा को हमें अच्छे से बटर के अंदर भून लेना है। जीरा को अच्छे से भून लेने के बाद एक गिलास जितना पानी डालना है और उबले हुए पानी में हमें चावल भिगोया हुआ डाल देना है। जो भिगोया हुआ जो चावल का पानी था वो हमें फेंक देना है, उसका इस्तेमाल कतई नहीं करना है। स्वाद अनुसार हमें नमक डालना है और धीमी आंच पे ढक के छोड़ देना है। जब भी मैं जीरा राइस बनाती हूँ तभी मैं हमेशा बटर का इस्तेमाल करती हूँ। अगर बटर नहीं है घर पे तो आप घी का इस्तेमाल कर सकते हो। आप देख सकते हो एक साइड सब्जी भी पकने आ रही है, ऊपर से तेल भी छूट रहा है। आप इसके अंदर मसाले कर सकते हो। इसके अंदर मैंने दो चम्मच जितना कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाला था, एक चम्मच मैंने धनिया जीरा पाउडर और एक चम्मच मैंने गरम मसाला डाला था। स्वाद अनुसार मैंने नमक डाला है, थोड़ा सा मैंने पानी डाला है। तो पानी आप अपने हिसाब से डाल के ग्रेवी को एडजस्ट कर सकते हो। तो साथ में मैंने चावल पकाए थे, इसलिए मैंने थोड़ी सी ग्रेवी पतली रखी है। ऑयल सेपरेट होने के बाद मैंने दो चम्मच जितना कस्तूरी मेथी का इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो धनिया पत्ती भी डाल सकते हो। मैंने सोचा था कि सिर्फ और सिर्फ आलू की सब्ज़ी बनाऊँ, परंतु फ्रिज में रखा हुआ मटर पनीर ऐसे घूर रहा था, ऐसे घूर रहा था कि मैंने सोचा कि चलो अभी मटर पनीर ही बनाऊँ, क्योंकि उसका सिर्फ नाम ही काफ़ी है मटर पनीर। मटर पनीर का नाम सुन के ना सबके मुंह में पानी आ ही जाता है। मुझे पता है सबने कभी ना कभी तो मटर पनीर खाया ही होगा। सब्जी तैयार है, बस चावल उबलने में थोड़ा देर है। तो जब तक चावल पक रहे हैं तब तक मैं आपको बता देती हूँ कि मटर पनीर कैसा बना है। तो उसकी शक्ल ही इतनी अच्छी है तो उसका स्वाद टेस्ट देखते ही मुंह में पानी आ रहा है। चावल भी बहुत ही जल्दी से पक गए हैं, बस थोड़ा सा पानी बबल्स आ रहे हैं तो वो सारे बबल को हमें जलाना है। जब तक सारे बबल्स यानी कि सारा पानी चलाना जाए ना तब तक हमें चावल को पकाना है। तो दोस्तों अगर आप भी बोरिंग दाल चावल खा खा कर कंटाल गए हो ना तो एक बार मटर पनीर और जीरा राइस ये वाली रेसिपी ज़रूर ट्राई करना, क्योंकि जब भी हम मटर पनीर बनाते हैं ना तो हम दाल नहीं बनाते हैं, क्योंकि जीरा राइस के साथ मुझे सबसे ज़्यादा दाल फ्राई नहीं बल्कि मटर पनीर खाना बहुत अच्छा लगता है। इसका दोनों का कॉम्बिनेशन माइंड ब्लोइंग है। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करना मेरी ये वाली रेसिपी को। आप देख सकते हो मैंने कढ़ाई में ही जीरा राइस बनाया है, वो भी एकदम खिला खिला बना है।
चलो अभी एक आखिरी काम बचा है जो पूरी बनाने का, जो हमेशा सबसे आखिरी में बनता है। तो आज मैंने बनाई है एक ऐसी पूरी जो मसाले से है भरपूर और बिल्कुल है फूली फूली। तो पूरी का डो थोड़ा सा मसल लो, उसके बाद छोटे छोटे लुइये बना लो, उसके बाद हमें बेलन से ही बेलना है। पूरी को हमें बेलन से ही बेलना है, आटा बिल्कुल भी नहीं लगाना है। अगर आपने पूरी का डो थोड़ा सा टाइट रखा होगा ना तो आटा बिल्कुल भी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपको ऐसा लग रहा है ना कि पूरी चिपक रही है तो आप चाहे तो उसके ऊपर से तेल लगा सकते हो या फिर बेलन और चकले पर भी तेल लगा सकते हो। तो पूरी बनाने के लिए ना मैंने सबसे पहले एक साथ पूरी को बना के रख दिया था। उसके बाद हम बारी बारी तलेंगे। तो हमें पूरी एक साथ ज़्यादा नहीं बनाना है। आप करीबन 10 से 12 पूरी एक साथ बना सकते हो और एक साथ फ्राई कर सकते हो। तो साइड में पड़ी हुई पूरी का मैंने थोड़ा सा बाहरी हिस्सा ले लिया। तो अभी हम इसे चेक करेंगे कि तेल गरम हो चुका है या नहीं। आप देख सकते हो छोटा सा पूरी का टुकड़ा कैसे ऊपर आ रहा है गरम होके। पूरी तलने के लिए तेल तैयार है। आ जाओ अभी फटाफट से पूरी को फ्राई करते हैं। तो बारी बारी करके हमें एक एक पूरी डालना है। आप चाहे तो एक साथ दो पूरी या फिर तीन पूरी भी आराम से फ्राई कर सकते हो। देखिए कैसे फूली फूली पूरी तैयार हो रही है। कमाल का स्वाद, मसालों का धमाका और पूरी का चमत्कार। ये मसाला पूरी बिल्कुल परफेक्ट है किसी भी पार्टी के लिए, छोटी मोटी भूख के लिए या फिर स्पेशल डिनर के लिए। जो जल्दी से इसे घर पर बनाइए और फीडबैक ज़रूर दीजिए। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और अपने घर पे। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो पूरी को हम सबसे आखिरी में फ्राई करते हैं, जब भी हमें खाना होता है तभी, क्योंकि अगर पूरी को ना हम लंबे लंबे समय तक रखें ना तो उसका पचका हो जाता है। क्योंकि जब भी हम खाना खाने बैठते हैं तो थोड़े टाइम तक फुली फुली होती है और जब भी जैसे ही ठंडी हो जाए ना तब उसका पचका होना शुरू हो जाता है। और पचकी हुई पूरी ना घर पे कोई नहीं खाता है, कोई नहीं मतलब कोई नहीं। तो इसलिए मैं पूरी सबसे आखिरी में फ्राई करती हूँ, जब भी घर पे किसी को खाना हो तभी। और पूरी बनाने में मुझे बहुत मज़ा आता है, बहुत फटाक से हो जाता है। बस छोटी-छोटी पूरियाँ बेलो और फ्राई करो। एक घंटे के अंदर पूरा खाना तैयार हो चुका है। आप भी एक घंटे के अंदर ये वाली डिश ज़रूर बनाएं। तो ये थाली सिर्फ खाने वाली थाली नहीं है, बल्कि दिल जीतने वाली थाली है। जी हाँ, ये है हमारी त्यौहार वाली स्पेशल थाली, जिसमें हर एक डिश में है त्यौहार का रंग और स्वाद का धमाका।
जिसमें हर एक निवाला है एक नए स्वाद का जश्न। तो दोस्तों, इस त्यौहार को बनाए खास अपने किचन की इस थाली के साथ। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, नहीं तो थाली से मिठाई गायब हो जाएगी। तो अभी ना बहुत सारे फेस्टिवल आ रहे हैं, जैसे कि श्राद्ध, नवरात्रि, उसके बाद दिवाली। और ये थाली ना आप श्राद्ध पक्ष में भी बना सकते हो। आप देख सकते हो पूरी कैसी फुली फुली बनी है और बहुत ही अच्छे से मसाले वाली बनी है। चलो फटाफट से एक बाइट लेते हैं। और मैं आपको एक बात बता दूं कि ये पूरी थाली ख़त्म करना मेरे बस की बात नहीं है, क्योंकि मैं इतना सारा खाना नहीं खाती हूँ। बस दो या तीन पूरी में ही मेरा पेट भर जाएगा, क्योंकि साथ में जीरा राइस है, बासुंदी है, सैलड है, पापड़ है। तो मैंने लास्ट वाले वीडियो में ना सीताफल बासुंदी की रेसिपी शेयर किया हुआ था, परंतु जो लोग नए हैं और जो लोग मेरे नए सब्सक्राइबर हैं तो शायद वो लोग ने नहीं देखी रहेगी। तो इसी वजह से सीताफल बासुंदी की रेसिपी मैंने फिर से बनाई है और आप सबके साथ शेयर किया है। तो अभी सीताफल का सीज़न चल रहा है, इसलिए मैंने आपके साथ सीताफल बासुंदी की रेसिपी शेयर किया हुआ है। आप चाहे तो इसको सीताफल डालना स्किप कर सकते हो। इधर मैंने एक कढ़ाई लिया है, उसके अंदर मैंने चार ग्लास जितना दूध डाला है। तो दूध मैंने चार ग्लास इसलिए डाला है ताकि ना उसको हमें रिड्यूस करना है, यानी कि हमें उसको उबाल उबाल के, उबाल उबाल के जब तक दो ग्लास जितना दूध ना बन जाए ना तब तक हमें उसको उबालना है। आप सबको पता है कि बासुंदी थोड़ी सी गाढ़ी होती है, परंतु आज हम बनाने वाले हैं रबड़ी बासुंदी। और बासुंदी बनाने के लिए दूध कैसा लेना है, आपको फुल क्रीम दूध लेना है जिसमें मलाई आती हो। अगर आप नॉर्मल टोन मिल्क का इस्तेमाल करोगे ना तो आपकी बासुंदी गाढ़ी नहीं बनेगी। बासुंदी को हमें मीडियम हाई फ्लेम पे उसको चलाना है, उसको उबालना है। कंटिन्यूसली हमें उसको हिलाना है ताकि नीचे दूध ना चिपक जाए। थोड़ी थोड़ी देर में ना आप देख सकते हो ऊपर से झाग आनी शुरू हो गई है। तो जब भी आपको इस तरह से झाग दिखे ना तो झाग को हमें इस तरह से साइड में चिपकाना है। तो थोड़ी देर में ना झाग साइड में बैठे बैठे सूख जाएगी, उसके बाद ना गाढ़ा हो जाएगा और अपने आप ही रबड़ी बन जाएगी। गैस की आंच मैंने अभी भी धीमी रखा है, मीडियम हाई फ्लेम पे ही रखा है। हमें गैस की आंच फुल नहीं करना है, नहीं तो दूध उबल जाएगा और दूध उबल के बाहर आ जाएगा। आप देख सकते हो बहुत सारी झागें तैयार हो रही है और बहुत सारी ढेर सारी रबड़ी भी बन जाएगी। तो थोड़ी देर में ना झाग को हमें इस तरह से निकालना है। थोड़ी देर में ना झाग एकदम ड्राई हो जाएगा, यानी कि पूरा का पूरा सूख जाएगा। उसके बाद हमें उसको कड़छे की मदद से या फिर कोई चम्मच के मदद से निकालना है, आसानी से निकल जाएगा।
जैसे जैसे झाग आप निकालते जाओगे वैसे वैसे दूध में रबड़ी बनती जाएगी। अब मैंने इसके अंदर चार ग्लास जितना दूध लिया था, मैं आपको मेजरमेंट के हिसाब से बोलूँ ना तो करीबन एक लीटर जितना दूध है। तो जब भी एक लीटर जितना दूध ना, आधा लीटर जितना दूध ना हो जाए ना, यानी कि चार ग्लास का दो ग्लास ना हो जाए ना, तब तक हमें दूध को उबालना है। तो दूध को हमें ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है क्योंकि ठंडे होने पर दूध और ज़्यादा गाढ़ा होता है और ठंडा करने के बाद दूध और भी थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा। दूध गाढ़ा होने के बाद इसके अंदर हम शक्कर डालेंगे। वैसे चार ग्लास दूध के लिए मैंने इधर चार बड़ी चम्मच शक्कर का इस्तेमाल किया है। शक्कर आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। आप कितना मीठा खाना पसंद करते हो, कितना कम मीठा खाना पसंद करते हो, उस हिसाब से आप शक्कर का इस्तेमाल कर सकते हो। इसके अंदर मैंने आधी चम्मच इलायची का पाउडर डाला है और हमारी रबड़ी बासुंदी तैयार है। बासुंदी वाले दूध को हमें ठंडा करने के लिए रख देना है। वैसे थोड़ी देर में ना ठंडा हो ही जाएगा, करीबन आधा घंटा लगा। कम्प्लीटली ठंडा होने के बाद हमें इसके अंदर डाल देना है सीताफल का पल्प। अगर आप सीताफल नहीं खाते हो तो आप इसको इस तरह से ऐसे भी खा सकते हो बिना सीताफल का पल्प डाले। जब ये बासुंदी वाला दूध कम्प्लीटली ठंडा हो जाए ना, उसके बाद ही हमें सीताफल का पल्प डालना है। अगर आप गर्म दूध के अंदर सीताफल का पल्प डालोगे ना तो जो टेस्ट आना चाहिए सीताफल का, वो टेस्ट नहीं आएगा। इसलिए हमें बिल्कुल ठंडा करने के बाद ही पल्प डालना है। बासुंदी एक समृद्ध और शुद्ध मिठाई है जो दूध से बनती है और इसे शुभ व सात्विक भोजन माना जाता है। इसको हमें ठंडा कर देना है फ्रिज के अंदर रख के। तो फ्रिज के अंदर रखने के बाद ही इसका टेस्ट आएगा। कम से कम तीन से चार घंटे तक हमें फ्रिज में रखना है, उसके बाद ही आप इसको परोसे। थोड़े मैंने ऊपर से सूखे मेवे डाले हैं। श्राद्ध में बासुंदी बनाने का पारंपरिक संबंध भारतीय धार्मिक और सांस्कृतिक माना जाता है। श्राद्ध के समय पितरों के आत्मा की शांति और संतुष्टि के लिए विशेष प्रकार के भोजन बनाया जाता है, जिसमें दूध से बनी एक मिठाई होती है। दूध को हिंदू धर्म में पवित्र और पौष्टिक माना गया है। इसमें देवता और पितरों को अर्पित करने का शुभ समझा जाता है। सीताफल के सीज़न में हम हर बार और हर श्राद्ध पे सीताफल वाली बासुंदी ज़रूर बनाते हैं।